आज हम बना रहे हैं बहुत ही हेल्दी वेजिटेबल से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता, जो कि आप पार्टीज़ में, गेट टुगेदर में, ब्रेकफास्ट में, टी टाइम snacks में मज़े से एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़े का और सिंपल नाश्ता है। इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका एक बहुत ही बढ़िया टेस्टी सा चटपटा मसाला बनाने वाले हैं। इसके लिए आप एक टेबलस्पून सूखा धनिया लें, एक टेबलस्पून हमने यहाँ पे जीरा ले लिया है, आठ से दस हम यहाँ पे साबुत काली मिर्च लेंगे, इसे हम हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ऐसा करने से इनका फ्लेवर बहुत अच्छा निकल कर आता है। अभी हमने इसे रोस्ट कर लिया है, फ्लेम को आप बंद कर दें और इसे अच्छे से ठंडा कर लें। ठंडा करने के बाद में हम यहाँ पर इस मसाले को डाल देंगे एक mixer jar में और इसका एक दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। इस तरह से बहुत ही बढ़िया हमारा ये नाश्ता बनने वाला है। और इस नाश्ते को आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। अभी हमने यहाँ पे इसे पीस लिया है। इसे और अच्छा टेस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ पे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ डाल दूँगी। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। आधा इंच हम यहाँ पे बारीक कटी हुई ginger यानी अदरक डाल देंगे और दो से तीन मैंने यहाँ पे ये हरी मिर्च डाल दी। मुझे तीखे काफ़ी पसंद आते हैं तो मैंने इसमें इसलिए इसमें मिर्च ज़्यादा डाली है। अभी हमारा चटपटा टेस्टी मसाला तैयार हो चुका है, इसे बनाकर साइड में रखें। मैंने यहाँ पे जो नाश्ता बनाने वाली हूँ, आज ये broccoli का नाश्ता बनने वाला है। इसे मैंने काफ़ी अच्छे से पानी से धोकर निकाल दिया था। अभी हम इसे क्लीन करेंगे तो जो भी ये पत्ते वाले पार्ट हैं इन्हें आप रिमूव कर दें। मोटा वाला जो डंठल है इसे निकाल दें, उसमें से जो आपको कच्चा वाला डंडा मिलेगा उसे आप बाद में यूज़ करने के लिए रख सकते हैं। अभी हम यहाँ पे इस थोड़ी सी broccoli को निकाल के साइड में रखेंगे क्योंकि मेरा फ्लोरेट काफ़ी बड़ा था तो मैं इससे सैलेड बना लूँगी और साथ ही मैंने यहाँ पे इसके यहाँ पे कटलेट्स बनाने के लिए इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। इस तरह से हम बहुत ही टेस्टी यहाँ पे broccoli का नाश्ता बनाने वाले हैं। यदि आप वेट लॉस कर रहे हैं तो ब्रेक broccoli सूप और सैलेड बहुत ही हेल्दी रहता है और इन कटलेट्स को हेल्दी वे में कैसे बनाएँ वह भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। तो broccoli को और हेल्दी बनाने के लिए आप इसे बॉईल ना करें, इसे आप इस तरह से steam करें। steamer मैंने तैयार कर लिया था, इसे हम यहाँ पे मीडियम टू हाई फ्लेम पर करीब आठ से दस मिनट के लिए steam कर लेंगे। ऐसा करने से broccoli बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है, बहुत ही बढ़िया इसका प्यारा कलर ग्रीन कलर आ जाता है। काफ़ी अच्छे से steam हो जाने के बाद में आप इसे गैस स्टोव से उतार लें, उसके बाद में इसे ठंडा करें और इसे mixer jar में डाल दें। आप चाहें तो यहाँ पे इसे ग्रेट भी यानी कद्दूकस भी कर सकते हैं और आप चाहें तो इसे पीस भी सकते हैं। पीसने से काम बहुत आसान हो जाता है और टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। इन कटलेट्स को बनाकर आप फ्रिज में भी एक से दो दिन तक रख सकते हैं और जब मन चाहे तब इन्हें फ्राई कर सकते हैं, यानी पार्टीज हो तो पहले प्रिपरेशन कर लें। plate में ट्रांसफ़र करें, साथ ही उसमें एक बॉईल किया हुआ हम आलू डाल देंगे। अभी मैंने यहाँ पे फ्रेश धनिया डाल दिया। फ्रेश धनिया खूब अच्छे से डालें क्योंकि ये ये भी काफ़ी हेल्दी होता है धनिया। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। इसमें आप थोड़ा सा अमचूर पाउडर डालेंगे क्योंकि हेल्दी होने के साथ साथ हम इसमें थोड़े स्पाइसेस भी डालेंगे तो ये और भी मज़े का लगता है और खाने का मन करता है। पिसा हुआ तैयार मसाला डाल देंगे, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद में हम यहाँ पे ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें बाइंडिंग डाल सकते हैं। क्योंकि आज हम इसे हेल्दी बना रहे हैं तो मैंने यहाँ पे पहले से ही ब्राउन ब्रेड की।
ब्रेड ड्राई ब्रेड क्रम्स बना के तैयार रख रखे हैं। इसका मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो यूट्यूब पे दे रखी हूँ, उसे आप ज़रूर चेक करें। अभी इससे अच्छे से हमने मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत पड़ने पे आप कम ज़्यादा ब्रेड क्रम्स कर सकते हैं। इस तरह का ये मिक्सचर बन जाने के बाद में हम यहाँ पे इसके कटलेट्स बना के तैयार करेंगे। तो बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं, बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं, इस तरह से हम पहले इसकी बॉल बनाएँगे। अच्छे से फर्म बॉल बन जाने के हल्का सा हम फ्लैटन कर देंगे और तैयार है हमारे सारे कटलेट्स जिन्हें आप फ्रिज या फ्रीज़र में स्टोर कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे यहाँ पे एक फ्लैट बॉटम पैन लिया है, उसमें हम यहाँ पे इसे फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आप इसे हेल्दी वे में खाना चाहते हैं तो आप इन पे हल्का सा ऑयल लगाएँ। ऑयल ब्रश करके आप इन्हें एयर फ्रायर भी कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पे बहुत कम तेल में इन्हें shallow fry कर सकते हैं ताकि ये और भी हेल्दी हो जाए। अच्छे से कलर आ जाने के बाद में हम यहाँ पे इन्हें फ्राई करेंगे, फ्लिप कर लेंगे। फ्लिप करने के बाद में दूसरी साइड से भी ये सिक जाएँगे। बिलीव मी फ्रेंड्स, इस नाश्ते को ज़रूर बनाएं, आपको ये बेहद पसंद आएगा। डिफरेंट टेस्ट है, डिफरेंट इसका आपको टेक्सचर नज़र आएगा और जब आप इसे खाएंगे तो आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे, जो कि मेरे साथ ही हुआ था। तैयार कटलेट्स को आप बाहर निकालें और इन्हें गर्मा गर्म टमाटो केचप या चटनी के साथ तैयार करें। मेरे यहाँ पे चटनी भी हमेशा तैयार मिलती है, जिन्हें मैं फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ। यदि उसका वीडियो चाहिए तो वह भी आप ज़रूर देखें। इस तरह से देखिए बहुत ही टेस्टी हमारे broccoli cutlets तैयार हो चुके हैं। इन्हें बनाएं, खाएं और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ जरूर शेयर करें। इसी तरह की रेसिपीज़ के लिए हमें फॉलो करें। Thank you.